राजस्थान में चलने वाली गैंग वार के बीच एक ऐसा नाम है जो बार बार चर्चा में आता है ये नाम है लेडी डॉन अनुराधा चौधरी का जी सीकर में गैंग्स्टर राजू टेहट की हत्या के बाद भी ये नाम फिर से चर्चा में है लेडी डॉन कभी राजस्थान के सबसे बड़े गैंग्स्टर मैंने जाने वाले आनंदपाल की प्रेमका रह चुकी है मीडिया रिपॉर्ट्स के अनुसार आनंद पाल के इंकाउंटर में मारे जाने के बाद वे अब लॉर्न्स गैंक के गैंक्स्टर काला जिठेडी के साथ लिविन रिलेशन्चिप में रह रही है जुर्म के दुनिया में उसे रिवॉल्वर रानी के नाम से भी जाना जाता है बताया जाता है कि शादी के बाद उसने शेर बजार में पती की मदद करना शुरू कर दिया था इस दोरान उसके पती को करोणो रुपए का घाटा हो गया इसे सिलसले में अनुराधा की मुलाकात नामी गैंक्स्टर आननपाल से हुए मुलाकात जान पहचान में बदली और दोनों की दोस्ती घहरी होती चले गई इसके बाद अनुराधा ने पती का साथ छोड़ दिया और आननपाल की गैंग में शामिल हो गई आननपाल की गैंग में आने के बार अनुराधा ने क्राइम की बारी किया सीखी थी आननपाल ने उसे शार्प शूटर बना दिया था वे AK-47 जैसे आधुनेक हत्यार चलाने और अबरहन करने के मामले में माहिर मानी जाती थी आननपाल गैंग में उसे मैडम मिंस के नाम से जाना जाता था अनुराधा फराटेदार अंग्रेजी बोलती है अनुराधा को चाल धाल का मौडन तरीका और मौडन लिबास आता था उसने देशी डॉन आननपाल को मौडन डॉन बनाना शुरू कर दिया था आननपाल भी जीन्स, टीशिर्ट, हैट और स्टाइलिश चश्मे में नजर आने लगा अंग्रेजी में डायलोग बोलने लगा जेल से पेशी पर लाने के दौरान डॉन अंग्रेजी में मीडिया में बात करने लगा फिर गैंग्स्टन आननपाल ने अपनी पूरी लाइफ स्टाइल ही बदर डाली लेकिन अनुराधा का सिर्फ इतना सा काम नहीं था देखते ही देखते अनुराधा आननपाल गैंग का ब्रेन बन गई थी फिरोती वसूलने की स्टाइल से लेकर गैंग का financial management अनुराधा समाहले लगी